ऐसे कीजिए तैयारी, मिलेंगे आपको पूरे के पूरे नंबर। जितना भी टारगेट होगा आपका 99, 95 परसेंटेज का, तो वो मैं 100% कह रही हूँ कि आपका टारगेट पूरा होगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि अगर आप मेरे चैनल पे सबसे पहले नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए आप ऐसे ही तैयारी करिए, आपको अच्छे से अच्छे नंबर आपके बोर्ड एग्ज़ाम में पक्का है कि ज़रूर मिलेगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्हें अभी हिंदी में गद्यांश लिखने नहीं आता है, वो सोचते हैं कि आखिर गद्यांश कैसे लिखें ताकि हमें पूरा का पूरा नंबर मिल सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख लेंगे कि तीसरे नंबर पे आपका आता है कि निम्नांकित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। प्रश्नों के उत्तर देना होता है जिसमें तीन क्वेश्चन आते हैं। ये आपकी कहानी दिया रहता है और दिया रहता है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। पहला दिया रहता है उपर्युक्त जो गद्यांश है उसका संदर्भ लिखिए, और सेकेंड दिया रहता है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। सेकेंड क्या है कि जो रेखांकित अंश है उसकी व्याख्या कीजिए। और थर्ड है दूर के ढोल सुहावने होते हैं, आशय स्पष्ट कीजिए, ठीक है। दूर के ढोल सुहावने क्यों होते हैं, आशय स्पष्ट करिए, ठीक है। ये बुजुर्गों का मानना है और ये सच में कहावतें जो अच्छे होते हैं ना कि दूर के ढोल सुहावने होते हैं, वे ये वाकई होते हैं, ठीक है। खैर आप तो समझ ही गए होंगे अब। तो यहाँ पे हम टॉपिक पे आते हैं कि टॉपिक में क्या है, निम्नांकित गद्यांशों में से एक क्या, यानी आपको खंड क दिया रहेगा, सॉरी क दिया रहेगा ऑप्शन और ख ऑप्शन दिया रहेगा, जिसमें से आपको एक करना है। चाहे आप ये करिए चाहे ये करिए, लेकिन हाँ जो आपको आता हो वही आपको करना है। तो मैं बताती हूँ कि आपको जो भी आ रहा है ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट आपको राइट कैसे करना है ये मैं बता रही हूँ। फ्रेंड्स आपको इतना पता है कि कभी भी बोर्ड एग्जाम में आपको केवल तीन पेन का यूज करना है, ठीक है। ये भी एक कॉमन चीज़ें होती हैं सोचने की। तो एक ब्लैक स्केच का प्रयोग करना है और एक पेन का यूज करना है जो कि ब्लू सॉरी ब्लैक पेन हो, और भी जो भी जेल पेन हो तो अच्छी राइटिंग बैठती है, और जेल पेन ब्लू हो, ठीक है। तीन पेन का यूज करना है। सबसे पहले हमें कॉपी पे यहाँ पे लाइनिंग कर लेनी है। क्या यहाँ पे हमें लाइनिंग कर लेनी है ब्लैक स्केच से, और फिर हमें प्रश्नों के उत्तर डालने हैं। हमेशा याद रखें कि जब भी आप प्रश्नों के उत्तर राइट को करिए तो उसका प्रश्न संख्या जो हो वो सही सही हो, ठीक है। जो, जो प्रश्न संख्या है, जिसे ये तीसरा है तो ये तीसरा का ही डालिए आप, तीसरा का क का उत्तर, तीसरा का ख का उत्तर, ऐसे करके डालिए ताकि ये समझ में आए कि हाँ ये वही का आंसर है, यही क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए अब मैं बताती हूँ कि आपको डालना कैसे है।
आपको ऐसे डालना है कि प्रश्न नंबर तीन का क का उत्तर, ठीक है। क कर रहे हैं तो क डालेंगे, ख कर रहे हैं तो ख डालेंगे, ठीक। तो प्रश्न नंबर तीसरा का क का उत्तर ऐसे डाल लेंगे। अब देखेंगे हमें लिखना क्या है। तो यहाँ पे हमें लिखना है क का, तो हिंदी में प्रगतिशील साहित्य डैश डैश करके लिखेंगे, सुहावने होते हैं। क्या लिखेंगे? सुहावने होते हैं। यहाँ पे हम राइट कर लिया कि हिंदी में प्रगतिशील डैश डैश सुहावने होते हैं। अब हमें करना क्या है कि यहाँ पे पूछा है कि नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रश्नों का उत्तर दिया है, यहाँ पे दिया है, पहला क्या है कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, ठीक है। संदर्भ मतलब आप समझते हैं संदर्भ क्या होता है। संदर्भ मतलब कि किस आपके कौन से बुक से है और कौन सा पाठ है और पाठ के लेखक कौन है, ठीक है। ये आपको राइट करना होता है, इसे ही कहते हैं संदर्भ। संदर्भ में आते हैं लेखक या कवि और पाठ का नाम और पाठ और बुक का नाम, ठीक है, यानी किताब का नाम, यही सब आते हैं। तो चलिए हम लिखते हैं संदर्भ। फ्रेंड्स मैं आपको जैसे बता रही हूँ, अगर आप वैसे राइट करेंगे तो आपको आपके बोर्ड एग्जाम में पूरे के पूरे नंबर आपको पक्का है कि आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप ऐसे नहीं राइट करेंगे तो वही आपका नंबर कट जाएगा और आपको आधे नंबर मिलेंगे। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे संदर्भ लिख लेना है, संदर्भ लिख के एरो का निशान लगा देना है, डबल लाइनिंग कर देनी है ताकि देखने में सुंदर लगे और लगे कि हाँ ये संदर्भ लिखा गया है। तो आपको करना क्या है कि ये आपको पूरी लाइनिंग छोड़ देनी है। क्या करनी है आपको, ये पूरी लाइन छोड़ देनी है। अब इसके ठीक नीचे से, यानी आप ये यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ से लिखना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश, ठीक है। एक बात का ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पे पद्यांश लिखने को आए तो पद्यांश लिखेंगे, गद्यांश लिखने को आए तो गद्यांश लिखेंगे। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, एक बात का ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ से लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, संदर्भ के ठीक नीचे से कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, तो यहाँ पे आप फिर इसके नीचे नहीं लिखेंगे, यहाँ नहीं, बल्कि आपको यहाँ शुरू से राइट करना है, संदर्भ के ठीक नीचे से लिखना है, ठीक है। अब इतना लिखने के बाद कि प्रस्तुत पद्यांश गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, अब ब्लैक पेन का यूज करना है क्योंकि हमें वो कोटेशन यानी बताना है कि किस पाठ से है, ठीक है। हिंदी के क्या लिखूं, क्या क्या लिखूं ठीक है, क्या लिखूं पाठ से। फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसके लेखक, फिर ब्लैक पेन का यूज करेंगे, पदुम लाल पुन्ना लाल पन्ना लाल बख्शी जी हैं, ठीक है, जी हैं। और एक बात का याद रखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि यहाँ पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी लिख दिए और बीच में लिख देते हैं जी है, तो यहाँ पे नहीं लिखना है आपको, बिल्कुल लाइनिंग के साथ ही लिखनी है, ठीक है। तो ये रहा आपका संदर्भ, यानी प्रस्तुत पद्यांश हमारी, सॉरी गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के क्या लिखूं पाठ से अवतरित है, इसके लेखक पदुमलाल पन्नालाल बख्शी जी हैं। अब आपको करना क्या है कि आप सेकेंड क्वेश्चन देखना है। यहाँ पे हमें डालना है कि उत्तर दूसरा है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक है, रेखांकित अंश की व्याख्या, तो यहाँ पे हम हेडिंग डालेंगे, ब्लैक स्केच से डालिए आप, चाहे ब्लैक जेल पेन से डालिए, मतलब रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है। फिर आपको करना क्या है कि यहाँ पे आप एरो का निशान लगा देंगे डबलिंग करके, ताकि देखने में सुंदर लगे, और नीचे भी लाइनिंग दे देंगे डबलिंग। अब इसका व्याख्या लिखना है, क्या करना है, इसका आपको व्याख्या लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या। रेखांकित मतलब समझते हैं, जो रेखा में दिया गया, मतलब जो गद्यांश हो जो रेखा में दिया गया है, तो आपको ज़्यादा नहीं ले राइट करना है, केवल ये जो रेखाएं आप देख रहे हैं ना, इसी को कहते हैं रेखांकित, ठीक है। रेखांकित क्या है, हिंदी में प्रगतिशील साहित्य का निर्माण हो रहा है, उसके निर्माता यह समझ रहे हैं कि उनके साहित्य में के भविष्य का गौरव निहित है, ठीक है। इतना का केवल हमें मतलब कि एक एक वर्ड का, ठीक है, व्याख्या करके लिखना है कि कितना बड़ा व्याख्या हो सकता है। जैसे हिंदी में प्रगतिशील साहित्य का निर्माण हो रहा है तो हम ऐसे नहीं लिखेंगे, ठीक है, हम लिखेंगे सबसे पहले व्याख्या में क्या लिखेंगे कि लिख सकते हैं कि कवि कह रहे हैं या फिर लेखक का कहना है, या फिर क्या लिखेंगे कि पदुम लाल, यानी पदुम लाल पन्ना लाल, पदुम लाल पन्ना लाल, यानी आपको ऐसे राइट करना है कि पदुम लाल पन्ना लाल बख्शी जी कहते हैं कि जो हमारे, ठीक है, ऐसे करके आप राइट करेंगे और जो आपको आ रहा हो यानी जो लाइनिंग दी गई हो उसे आप राइट कर लीजिएगा, ठीक है। उसको बढ़ा चढ़ा के लिखना ही व्याख्या कहलाता है, मतलब एक एक चीज़ का अर्थ निकाल कर आपको राइट करना होगा, ठीक। तो ऐसे ही फ्रेंड्स आपके व्याख्या जो होते हैं ऐसे लिखे जाते हैं, तो आप अपने बोर्ड एग्जाम में इसी तरीके से व्याख्या लिखिएगा। पहले लिख लीजिएगा कि प्रश्न नंबर तीसरे का क का उत्तर, फिर उसका जो गद्यांश रहेगा उसको पूरा लिख डालिएगा, शुरू के दो तीन और डैश डैश करके लास्ट के दो तीन, ठीक है। फिर आप लिखिएगा उत्तर पहला, ठीक है, फिर संदर्भ लिखिएगा, फिर उत्तर सेकेंड डाल के लिखिएगा, ओके। ऐसे करके, या फिर आप यहाँ पे राइट कर सकते हैं कि प्रश्न नंबर तीसरे का क का सेकेंड का आंसर, ठीक है, ऐसे भी करके आप लिख सकते हैं। मतलब जितने अच्छे से आप राइट करेंगे उतने अच्छे आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है। और इसलिए मैं कह रही हूँ कि आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी है, क्योंकि आपका बोर्ड परीक्षा बहुत ही नज़दीक आ गया है। पंद्रह तारीख से आपके बोर्ड पेपर स्टार्ट होने वाले हैं और पंद्रह जनवरी से आपके प्रैक्टिकल के स्टार्ट होने वाले हैं। तो आप मान लीजिए कि आपका बोर्ड परीक्षा इसी पंद्रह जनवरी से स्टार्ट होने वाला है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ध्यान दीजिएगा इस, इस सब छोटी छोटी बातों का, क्योंकि छोटी छोटी बातों से ही नंबर हमें पूरे के पूरे मिलते हैं, ओके।